सबको नमस्कार। और आज हम लोग जानने वाले हैं form work के बारे में, यानी कि आपने ये सब सारा काम देखा होगा, शटरिंग का, सेंटरिंग का, स्टेजिंग का, साइटों पे ये सारा काम आपको देखने को मिलेगा। जब भी हम किसी भी चीज़ को बनाना होता है तो हमको फाउंडेशन करना होता है, और आजकल सीमेंट, कंक्रीट, स्टील यही सब तो काम हो रहा है, और इसी को हम लोग बोलते हैं form work, यानी कि लकड़ी प्लाईवुड का सांचा बनाते हैं और उसमें कंक्रीट डालते हैं, डाल के और उसको एक स्लैब बनाते हैं, कॉलम डालते हैं, बीम बनाते हैं और छत बनाते हैं, यही सब बनाते हैं। आजकल ये सारा काम अपने साइटों पे बहुत चल रहा है, चाहे वो पावर प्लांट बने, चाहे कोई घर बने या कोई हॉस्पिटल बने या कोई मॉल बने, है ना। हर जगह आजकल जो है ये slab casting, shuttering, centering, staging ये सब हो रहा है। तो इन सब चीज़ों में हमें सुरक्षा का भी ध्यान देना होगा, क्योंकि बहुत सारा एक्सीडेंट इसमें हो जाता है, जिसमें बहुत सारे लोग कभी ये स्टेजिंग गिर जाता है, कंक्रीट करने के टाइम में पूरा का पूरा छत नीचे आ जाता है, और आपको ऐसा एक्सीडेंट आपको न्यूज़पेपर में सुनने को मिलेगा, देखने को मिलेगा, या इंडस्ट्री में भी बहुत सारे लोग रोड के ऊपर गिर जाते हैं, या जो है जो कास्टिंग होती है उसके दौरान जो है उनको चोट आता है, बिजली के झटके लगते हैं। तो आखिर क्या-क्या ध्यान देना चाहिए इन सब चीज़ों में, हम लोग इसमें जानने वाले हैं। तो इसमें हम लोग जानने वाले हैं कि हम लोग को जनरल safety प्रिकॉशन क्या लेना है, और साथ में जो इसमें लेडर लगाते हैं, scaffolding के खड़ा करते हैं, या कंक्रीट pump का यूज़ करते हैं, वाइब्रेटर यूज़ करते हैं, है ना, या हम लोग ऊपर नीचे आते जाते हैं, तो इन सब समय में क्या सुरक्षा का ध्यान रखें ताकि हमारे साइटों पे एक्सीडेंट कम हो। तो इस तरह का चीज़ है आपको साइटों पे देखने को मिलेगी। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे रूफ कास्टिंग हो रहा है, यहाँ पे भी देख रहे हैं सेंटरिंग किया गया है, यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे आ, कास्टिंग हो रही है, है ना, पहले इसको हम लोग सेट, सेटरिंग किया गया है यहाँ पे। तो ये सब चीज़ आपको हर जगह देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो आइए अब एक वीडियो के माध्यम से इस पूरे चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक form work है और इसी के बारे में safety हम लोग देखने वाले हैं। form work को हिंदी में बोलते हैं सांचा, यानी कि एक हम ढलाई करते हैं सांचा बना के, और इसको हम लोग form work बोलते हैं, या इसको सरिया शटरिंग भी हम लोग कह सकते हैं, और यह हमेशा साइटों पे प्रयोग होता है।
Formwork. Formwork is an essential part of construction site.
जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस तरह का चारों तरफ scaffolding पाइप से शटरिंग किया जाता है और सपोर्ट किया जाता है। तो इस तरह के प्लाईवुड जो है चारों तरफ बिखरे पड़े होते हैं, क्योंकि प्लाईवुड से तो हम फॉर्म कर सांचा बनाते हैं ढालने के लिए। तो ये प्लाईवुड जो है आपको एक किनारे में होना है, बीच में नहीं पड़ना है, क्योंकि आने जाने के समय में पैर में लग के गिर सकता है। और इसमें बहुत सारे जो है नेल निकले रहते हैं, कांटी निकले रहती हैं, है ना। तो जिस जिस जो किसी के पैर में जा सकता है, कोई किसी उस कोई उसके ऊपर गिर जाए तो उसके शरीर में घुस सकता है। तो हमें इसको प्रॉपर Housekeeping, साफ़ सफाई रखना है और एक किनारे में इसको सजा के रखना है, ताकि कोई आए जाए तो उसका रास्ता ब्लॉक ना करे और इमरजेंसी कुछ हो तो हम लोग निकल पाए वहाँ से। तो इसीलिए इसको बीच सड़क में नहीं रखना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस वीडियो में। देखिए यहाँ पे इसको साइड में उठा के रखा जा रहा है और एक सही तरह से Stocking किया जा रहा है, क्योंकि अगर सही Stocking होगा तो क्या होगा, किसी के ऊपर गिरेगा भी नहीं, नहीं तो हम ज़्यादा ऊंचाई कर देंगे तो किसी के ऊपर भी यह गिर सकता है। हम जब इस तरह काम करते हैं तो कुछ हमारे टूल का प्रयोग करते हैं, औजार करते हैं, जैसे हथौड़ा हो गया, सीजल हो गया, या और भी कुछ बांधने के लिए है होता है, प्लायर होता है। ये सारा जो टूल है वो ठीक ठाक कंडीशन में होना है। हथौड़ा यूज़ कर रहे हैं तो उसकी उसकी डंडी जो है वो लोहे में अच्छे से लगी होनी चाहिए, नहीं तो हम काम करेंगे और हथौड़ा निकल जाएगा, किसी के सिर के ऊपर लग जाएगा। अगर हम कुछ काटने के लिए औजार यूज़ कर रहे हैं वो भी साफ़ सुथरा बढ़िया होना चाहिए, ताकि जो है हमें नुकसान ना पहुंचाए। हम जहाँ भी form work का काम करते हैं, जहाँ भी सरिया सेटरिंग का काम करते हैं, वहाँ पे ऊंचाई बढ़ती जाती है और हमें ऊपर चढ़ने की आवश्यकता होती है। तो इसके लिए हमको चढ़ने उतरने का एक सही चीज़ चाहिए, जिसमें कि हम लोग लेडर का प्रयोग करते हैं, यानी कि सीढ़ी का, और नहीं तो scaffolding का ऐसा लेडर का प्रयोग करते हैं। तो जो भी प्रयोग करें वो उस सही से होना चाहिए, यानी कि उसमें हैंड रेलिंग होना चाहिए पकड़ने का, मजबूत होना चाहिए, हमारा वजन ले पाए। अगर हम सीढ़ी प्रयोग कर रहे हैं तो सीढ़ी ऊपर में बंधा होना चाहिए, सीढ़ी साइड में गिरे नहीं, है ना। तो ये ध्यान देना, हमें शॉर्टकट नहीं लेना है, कभी भी कोई दूसरा पाइप पकड़ के ऊपर नहीं चढ़ना है, नहीं तो हमेशा गिरने का चांस रहेगा। इसलिए हमें आने जाने का रास्ता बना के रखना है कम से कम दो, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अभी देखिए, जब हम इस तरह का सरिया शटरिंग का काम करते हैं तो हम सपोर्ट देते हैं इस प्लाईवुड का, ताकि हम कंक्रीट जब डालें तो फैले नहीं। तो हमें बढ़िया सपोर्ट देना है ताकि जो है सेफ्टी रहे, क्योंकि हम इसके ऊपर चढ़ के भी काम करते हैं, इसमें कास्टिंग करना पड़ता है। तो ये सारे सपोर्ट जो है प्रॉपर होना चाहिए, ताकि जो है ये अच्छे से इसकी कास्टिंग हो और कास्टिंग करने के दौरान जो है इसमें से कंक्रीट बाहर ना निकले।
हम जब जितना भी शटरिंग का काम होता है वो प्लाईवुड का होता है, लकड़ी का होता है और लोहे का भी होता है, यानी कि लकड़ी रहता है ज़्यादा लगभग। तो अगर हम वहाँ पे कोई हॉट वर्क करते हैं, यानी कि वेल्डिंग कटिंग ऐसा करते हैं, उसमें से चिंगारी निकलेगा, हो सकता है वो लकड़ी में आग लग जाए। तो हमें ऐसे काम जब करना है तो परमिट लेना है। वहाँ पे जब हॉट वर्क करना है तो वहाँ आग बुझाने के लिए सिलेंडर भी होना है, पानी भी रखना है, ताकि कुछ इमरजेंसी में आग लग जाए तो हम हम उसको आसानी से बुझा पाए। यानी कि हमें सावधानी लेके ही कोई काम करना है। अपने भी साइड पे यहाँ पे जब वो टरबाइन सेक्शन में आ, काम होता है तो उधर अभी कुछ दिन पहले आग लग गया था प्लाईवुड में और ऊपर से जलते हुए वो गिर रहा था। तो हमें हमेशा सावधान रहना है, क्योंकि पूरी लकड़ी का है और एक में आग पकड़ लिया तो चारों तरफ आग फैल जाएगा। तो कोई भी हमें कोई हॉट वर्क करना है जिसमें से आग निकले, ऐसा कोई काम करना है उसमें आग लगने का चांस रहेगा, तो हमें सारी सावधानी लेनी है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये सब नहीं करना इस तरह से। अब क्या होता है, जब हम कॉलम वगैरह कास्टिंग करते हैं तो हमारा सांचा पहले से बना होता है, हम उसको क्रेन से ला के रखते हैं, उसमें कंक्रीट डालते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो हमको ये चूँकि ऊंचाई होता है, हमारे शरीर से ज़्यादा ऊंचा होता है, तो हमें सीढ़ी लगा के काम करने की आवश्यकता होती है। तो सीढ़ी जब लगाएंगे तो सीढ़ी का कुछ नियम होते हैं। जैसे सीढ़ी जो है पचहत्तर डिग्री पे होना है, यानी कि जो उसका बेस है वो पचहत्तर डिग्री पे होना है। अगर आपको डिग्री नहीं नापना है तो चार मीटर अगर ऊंचाई है तो कॉलम से एक मीटर की दूरी होनी चाहिए, ताकि वो प्रॉपर एंगल रहे। ज़्यादा अगर पास में रहेगा तब पीछे की तरफ पलटने का चांस है, और ज़्यादा अगर आप ऐसे सुला देंगे उसको तो सरकने का चांस है। तो हमें ये ध्यान देना है। साथ में हम जब सीढ़ी पे काम करते हैं तो हमें थ्री पॉइंट ऑफ कंटेक्ट बना के रखना है, मतलब कि दो पैर और एक हाथ हमेशा पकड़ा रहना चाहिए, है ना। नहीं तो क्या होगा, नहीं तो दो हाथ एक पैर पकड़ा रहना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, हम गिर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है, हम दो पैरों पे खड़े रहते हैं, हम हाथ हमारा फ्री रहता है, और जब फ्री रहता है तो हम डिसबैलेंस हो जाते हैं और गिर जाते हैं। तो ऐसा काम नहीं करना है। और हमें अगर एक दशमलव आठ मीटर ऊपर में काम कर रहे हैं तो उसको हाइट वर्क बोलते हैं। और जब हमको हाइट वर्क पे काम करना होता है तो हमें फुल बॉडी हार्नेस यानी कि सेफ्टी बेल्ट लगा के काम करना है और उसको फंसाना भी है, ताकि जब आप गिरे तो आपको वो रोक पाए। ये सारी छोटी-छोटी सावधानियां हैं, अगर आप लेते हैं तो एक्सीडेंट काफ़ी रुक जाता है, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं।
सीढ़ी भी जो है ऊपर में बंधा हुआ होना चाहिए, नहीं तो नीचे में कोई पकड़ा होना चाहिए, क्योंकि अगर ऊपर में बंधा हुआ नहीं रहेगा तो क्या होगा, वो सरक जाता है, या नीचे कोई पकड़ा रहेगा तब भी नहीं सरकेगा। तो ये सीढ़ी जब भी लगाएं तो सोचे के ऊपर में बांध लें, और नहीं तो नीचे एक आदमी को पकड़ने के लिए खड़ा रखें, नहीं तो क्या होगा, वो सरक जाएगा और आदमी गिर जाएगा। अब हम लोग देखते हैं कि installation of panel form work, ये जो भी form work होता है, मतलब जो ढलाई के लिए सांचा बना रहता है, वो साइटों पे स्टील का ही बनाते हैं, लकड़ी के भी बनाते हैं। तो हम क्या करते हैं, उसको उठा के ले जाकर रख देते हैं वहाँ पे और ढलाई कर लेते हैं, फिर उसको हटा लेते हैं। तो ऐसे कभी-कभी क्या होता है कि छोटे-छोटे काम में तो हल्के होते हैं, बड़े-बड़े काम में भारी-भारी प्लेट होता है, उसको हम लोग क्रेन से उठाते हैं। और जब क्रेन से उठा के ले जाकर रखते हैं तो इस समय ध्यान देना है कि उस प्लेट के नीचे कोई आदमी खड़ा ना हो, क्योंकि अगर कोई खड़ा होता है तो उसके ऊपर वो प्लेट गिर सकता है। जैसे आप देख रहे हैं ना, ये रेड है, मतलब इसके रेड जोन से बाहर रहना है, क्योंकि किसी के ऊपर गिर जाए तो उसे बहुत ही चोट आने की संभावना है। तो इसीलिए हमेशा रेड जोन से बाहर रहना है। देख रहे हैं ना जैसे, क्योंकि प्लेट किसी के ऊपर गिर सकता है। अब बात आ गई, प्लेट को हमको बैलेंस करना पड़ता है, मतलब कि सही जगह पर रखने के लिए, तो हमको रस्सी बांधना है। दो रस्सी दोनों तरफ बांध लेंगे और उसको जहाँ भी बैलेंस करके रखना होगा वहाँ पे रख देंगे सही जगह पे। अब कभी भी उसके नीचे जाके हाथ से नहीं करना है, नहीं तो कभी भी छूट के गिर सकता है और हमें चोट पहुंचा सकता है, जिसको हम लोग गाइड रोप बोलते हैं, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं। अब जब हम काम करने के लिए जाते हैं, हमें कास्टिंग करना है, उसके अंदर कंक्रीट डालना है या उसको बांधना है, तो हमें क्या ज़रूरत पड़ती है, एक प्लेटफॉर्म की, है ना, एक भाड़ा की आवश्यकता पड़ती है। तो या तो भाड़ा हम लकड़ी का भी बना लेते हैं और नहीं तो इंडस्ट्री में हम लोग scaffolding बनाते हैं, पाइप का बनाते हैं। तो जब ये चीज़ बनाते हैं तो हमें कुछ चीज़ को ध्यान देना पड़ेगा। scaffolding का भी बनाने का एक नियम होता है, तरीका होता है, उसको भी हम लोग चेक करते हैं, क्योंकि सही भाड़ा नहीं होने पे आदमी जब चढ़ जाए तो गिर जाता है, ज़्यादा आदमी चढ़ जाए तब भी वो टूट के गिर जाएगा। तो ये जो है आदमी गिर जाएगा तो उसको चोट आएगा। तो जब भी हम भाड़ा बनाते हैं तो हमें ध्यान देना है कि इसका प्रॉपर मजबूती हो, पाइप वगैरह सब ठीक ठाक हो। जब भाड़ा बनाते हैं तो इसमें नीचे में हम लोग अगर बेस प्लेट, सोल प्लेट लगाते हैं, मतलब नीचे एक प्लेट लगाते हैं ताकि वो पाइप धंसे नहीं। कभी-कभी कंक्रीट का रहता है तो हमें उसमें प्लेट लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि वो तो कंक्रीट है, धंसेगा नहीं। लेकिन जहाँ ज़रूरत हो, जहाँ मिट्टी गीली हो, जहाँ केवल मिट्टी हो, उस मिट्टी में पाइप जो हम जब चढ़ेंगे तो धंस जाएगा, और धंसेगा तो बैलेंस उसका ख़राब हो जाएगा और हम नीचे गिर जाएंगे। तो हमें यहाँ पे बेस प्लेट, सोल प्लेट लगाना है। जब हम जिस भाड़ा पे चढ़ के काम करते हैं वहाँ पे उसमें गार्ड रेल लगा होना चाहिए, कमर इतना ऊपर का टॉप रेल, घुटने इतना मिड रेल, बीच का रेल, नहीं तो क्या होगा, हम पीछे की तरफ गिर जाएंगे। तो इसीलिए उस पर रेलिंग लगाना है और उस पर चढ़ने उतरने के लिए भी सीढ़ी की व्यवस्था होनी चाहिए। इसमें हम लोग कुछ छोटे-छोटे सामान अगर रखते हैं इसके ऊपर, उसमें टो गार्ड भी लगाना है, एक पतला प्ले-, लगाना है प्लेट टाइप का, या लकड़ी लगाना है, ताकि कोई सामान रखें तो किसी के सिर के ऊपर न गिरे। अब जब scaffolding बनाते हैं तो आप देखो इस तरह का तिरछा पाइप भी लगाते हैं, है ना। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रेसिंग। ब्रेसिंग नहीं लगाएंगे तो लपकता है इधर उधर, है ना, टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा। तो प्रॉपर ब्रेसिंग भी लगाना है। और ये भी ध्यान देना होता है कि जब हम लोग इसकी हाइट ज़्यादा हाइट करेंगे तभी ये गिर जाएगा। तो इसकी लंबाई होती है, चौड़ाई होती है, तो जितनी चौड़ाई है, मान लेते हैं एक मीटर चौड़ाई है, तो हम सबसे ज़्यादा ऊपर कितना जा सकते हैं, चार मीटर, माने एक वन इस टू फोर का रेशियो मेंटेन करते हैं। इससे ज़्यादा अगर जाएंगे तो फिर क्या होगा, पलटने का चांस रहेगा। तो इसलिए इसकी जितनी चौड़ाई है उसी के चार गुना ऊपर तक हम सेफली जा सकते हैं। उसके ऊपर जाना है आप जा सकते हैं, लेकिन एक्स्ट्रा सपोर्ट देना पड़ेगा, जिसको हम लोग आउट रिगर बोलते हैं, कई जगह रैकर भी बोलते हैं उसको। साइड से हम लोग पाइप का सपोर्ट देते हैं तिरछा, जिससे क्या होगा, उसका आधार बढ़ जाएगा और उसकी म-, हिलेगा नहीं, मजबूती हो जाएगी और वो गिरेगा नहीं, पलटेगा नहीं। तो ये चीज़ है। और ये जब चीज़ें हम बनाते हैं तो हमें इसमें इसका चेक भी होता है। जब पूरी तरह से बन जाएगा तो इसमें ग्रीन टैग लगाते हैं, ताकि अब सही काम करने के लिए हो गया, इसकी म-, चेक हो गई है, अब काम करने के लिए अलाउड है, अब आप इस पे काम कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है scaffolding का जो भी नियम है हम लोगों को अपनाना चाहिए। और इस पे चढ़ें तो हम लोग सेफ्टी बेल्ट का भी प्रयोग करें तो और ज़्यादा अच्छा है गार्ड रेल रहने के बाद, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इधर उधर झुकते हैं, ओवर रीचिंग जिसको बोलते हैं, हम लोग ज़्यादा हम लोग लफते हैं जिसको बोलते हैं ना, ज़्यादा दूरी कवर करना चाहते हैं, तो क्या होगा, उसमें गिरने का चांस रहेगा। तो हम लोग को ऐसा नहीं करना है, इस पाइप के ऊपर चढ़ के, जो रेलिंग है उस पाइप के ऊपर चढ़ के भी काम नहीं करना है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं।
अब आइए जानते हैं खतरे के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, जब हम ऊंची बिल्डिंगों पे काम करते हैं तो हमेशा गिरने का चांस रहता है। इसमें कई जगह पे टावर क्रेन का भी प्रयोग करते हैं। टावर क्रेन से मटेरियल इधर उधर ले जाते हैं, ले जाते हैं, कंक्रीट रखते हैं, सामान को ढोते हैं। तो इसमें जो है हाइट वर्क का भी ज़्यादा खतरा रहता है और भी कई तरह के खतरे हैं। स्लिप ट्रिप का चांस रहता है, बिजली के झटके भी लग, लगने का चांस रहता है कई जगहों पे, क्योंकि हम लोग ग्राइंडर कई तरह का मशीन का प्रयोग करते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पे जैसा आप देख रहे हैं, जब हम कास्टिंग करने जाते हैं तो हम लोग scaffolding का प्रयोग करते हैं। तो हमको scaffolding के सारे नियम यहाँ पे हम लोगों को अपनाने चाहिए, वो इस तरह से सेफ्टी बेल्ट को भी पहनना चाहिए। अब एक अहम बात है जिसमें कि हम लोग जब भी इस तरह का बिल्डिंगों में काम करते हैं तो वहाँ पे कोई सुरक्षा की व्यवस्था किनारे से गिरने से रोकने के लिए कोई नहीं रहता है। तो वहाँ पे हम लोगों को इस तरह से गार्ड रेल लगाना है। गार्ड रेल नहीं लगा सकते हैं तो हम लोग क्या रस्सी बांधते हैं, है ना, लाइफ लाइन बांधते हैं वहाँ पे, और उसमें अपना बेल्ट हुक करते हैं और तब हम काम करते हैं। तो हमें जहाँ भी काम करना है तो वहाँ पे इस तरह के गार्ड रेल्स लगाने हैं, और गार्ड रेल का मैंने नियम बताया ही, उस तरह के लगा के ही काम करने हैं, नहीं तो हम लोगों को लाइफ लाइन वगैरह बांधना है। अगर ऐसे किनारों पे काम कर रहे हैं और हमेशा कुछ गिरने का चांस है, अगर वहाँ से नीचे लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, तो वहाँ सामान ना गिरे, इसके लिए वहाँ पे प्लाईवुड या कोई लकड़ी का ऐसा चीज़ लगाना है जिससे कि वो सामान कोई ना गिरे, जिसको हम लोग टो बोर्ड बोलते हैं। और हम किनारे पे अगर काम आपको करना है तो सेफ्टी बेल्ट का प्रयोग करना है लाइफ लाइन बांध के, ताकि आप गिरे नहीं। और ये कब करना है, जब उसकी हाइट 1.8 मीटर यानी कि 1.8 मीटर से ज़्यादा हो, बहुत नज़दीक हो तब भी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 1.8 मीटर से ज़्यादा को ही हाइट वर्क हम लोग बोलते हैं। अब बात आ गई जहाँ भी हम बिल्डिंगों में काम करते हैं या इस तरह काम करते हैं, वहाँ पे क्या होता है कि अभी सीढ़ी तुरंत या तो बना है या बना ही नहीं। अगर तुरंत बना है तो हमको उसमें गार्ड रेल वगैरह लगाना है, क्योंकि तुरंत गार्ड रेल नहीं लगता है, वो बनने के बाद फिर लास्ट में रेलिंग वगैरह लगता है। तो हमको वहाँ पे पाइप वगैरह जो है scaffolding का पाइप से बैरिगेशन करना है, गार्ड रेल लगाना है, ताकि क्या होता है कि लोग ध्यान नहीं देते हैं और अचानक से सीढ़ी से नीचे गिर जाते हैं, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं। तो हमें गार्ड रेल लगाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर सीढ़ी नहीं बना है तो हम लोग, जैसा मैंने बताया, scaffolding का चढ़ने उतरने का सीढ़ी हमें बनाना है और उसमें भी प्रॉपर हैंड रेल जो टॉप रेल है वो पूरा होना चाहिए ताकि आदमी गिरे नहीं। और अगर लेडर का प्रयोग करते हैं सीढ़ी का, तो सीढ़ी जो है जैसे मैंने बताया कि उसका एंगल 75 डिग्री होना चाहिए और किनारे से सीढ़ी जो है तीन मीटर ऊपर निकला होना चाहिए, तीन फीट, सॉरी तीन फीट ऊपर निकला होना चाहिए। क्यों? एक मीटर, ठीक है, क्योंकि एक मीटर नहीं निकला रहेगा जब हम चढ़ते हैं किनारों पे और सीढ़ी अगर जो हमारा सरफेस है, जो प्लेटफॉर्म है, उससे अगर एक मीटर नहीं निकला हो तो हम उस समय गिरने का चांस रहेगा। इसीलिए हम लोग सीढ़ी को इस तरीके से लगाते हैं। अब हम जब छत वगैरह का कास्टिंग करना है, जब हम काम करने जाते हैं तो हमेशा देखेंगे कि आप हमको सरिये के ऊपर चढ़ना पड़ता है, रॉड के ऊपर चलना पड़ता है, और रॉड के ऊपर चलना मतलब पैर फंस के आदमी गिर सकता है। तो आप देखे होंगे कई जगह पे ऐसी व्यवस्था करते हैं, उसके ऊपर प्लाई बिछा देते हैं, पतला सा प्लाई उसके ऊपर आने जाने के लिए। तो हम लोगों को उसी तरह से इस तरह जैसा देख पा रहे हैं, यहाँ पे बोर्ड बिछा लेना है और बोर्ड बिछा के उसको जहाँ जहाँ जाने का है उधर लेके जाना है, और कम से कम ये दो, एक आने का और एक जाने का होना चाहिए, मतलब कम से कम ये दो होना चाहिए, क्योंकि आ, हम लोग रोड के ऊपर चढ़ेंगे तो हमेशा पैर फंसने का और गिरने का चांस रहेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। हम लोग छत को, छत बनाने के लिए हम लोग रॉड को बांधते हैं, रॉड बिछाते हैं। तो इस समय हम लोगों को ध्यान देना है कि हम लोग सही हैंड ग्लव्स का प्रयोग करें ताकि तार वगैरह हमारे हाथों में न गड़े, और अगर हम लोग कुछ कटिंग वगैरह कर रहे हैं तो चश्मे का भी प्रयोग करें, और दो तारों के, दो रॉड के बीच में हाथ भी ना घुसाएं। तो ये सारी चीज़ें हमें ध्यान देनी है।
अब आप देखे होंगे जब हम कॉलम को और ऊपर ले जाना होता है या रॉड को हम बांधते हैं तो रॉड को बांधने के टाइम में हमें ऊंचाई होता है तो वहाँ भी हमें scaffolding का प्रयोग करना पड़ता है। तो scaffolding को वहाँ पे सही तरीके से जैसा मैंने बताया उसी तरीके से प्रयोग करना है, हार्नेस का प्रयोग करना है। और इस तरह का जैसा रॉड देख रहे हैं बांधने के लिए, इसमें क्या होता है जब बांधते हैं तो हमारा उंगली कभी कभी फंस जाता है दो रॉड के बीच में और दब जाता है। तो ऐसे समय में हमें पीपीई का प्रयोग करना है और सही से हमें जो ट्रेंड वर्कर हों, जो लोग इस काम को किए हों, उन्हीं लोगों को लगाना चाहिए, नहीं तो सब कुछ बता के तब उनको काम में लगाना चाहिए। अब आप ये सारा चीज़ होने के बाद कास्टिंग की बारी आती है। हम लोग कॉलम वगैरह कास्टिंग करते हैं और ये बकेट बकेट का आपने यूज़ देखा होगा, बकेट ये जनरली टावर क्रेन में लगता है और उसमें हम लोग कंक्रीट भरते हैं और जहाँ ले जाके डालना होगा, पोर करना होगा, वहाँ पोर करते हैं। तो अब ये क्या है कि लिफ्टिंग की, लिफ्टिंग का, लिफ्टिंग में आ जाता है और जैसे ही लिफ्टिंग में ये आता है तो इसका थर्ड पार्टी सर्टिफिकेट भी चाहिए, यानी कि कोई गवर्नमेंट अप्रूव्ड आदमी आके इसको टीपीआई करेगा और उसकी सर्टिफिकेट होनी चाहिए, क्योंकि इसमें सीलिंग लगता है, इसके है किसी के ऊपर गिर सकता है, है ना। जैसे टावर क्रेन है उसका भी हमको थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन होना है, उसमें कॉम्पिटेंट जो ऑपरेटर होगा वही चलाएगा, नहीं तो क्या होगा किसी के ऊपर गिरा सकता है। तो ये चीज़ें हमें देखना है कि ये सब कुछ ठीक ठाक हो, इसका इंस्पेक्शन करना है, साथ में इसकी टीपीआई भी होनी चाहिए। और जिस प्लेटफॉर्म पे हम अब यहाँ पे कास्टिंग करने जा रहे हैं तो ये किसी ना किसी प्लेटफॉर्म पे हमको खड़ा होकर ही कास्टिंग करना पड़ेगा। तो ये प्लेटफॉर्म जैसा मैंने बताया कि वो सही होना चाहिए, उसमें गार्डरेल वगैरह लगे होने चाहिए, चढ़ने उतरने के लिए सीढ़ी होनी चाहिए, है ना। और ये आदमी जो है इसकी जानकारी होनी चाहिए कैसे करना है, नहीं तो क्या होगा वो सिग्नल प्रॉपर नहीं देगा, वो क्रेन ऑपरेटर को सही से नहीं बताएगा और वो बकेट इधर उधर करेगा और उसी में वो आदमी दब जाएगा। तो हम लोगों को थोड़ा सा ये सावधानी यहाँ पे रखना है कि जो लोग भी काम करें, हमारा ड्राइवर टावर क्रेन का और साथ में ये दोनों का सिग्नल प्रॉपर होना है, नहीं तो वाकी टाकी दे दीजिए जिससे कि वो बात करें। जनरली टावर क्रेन में वाकी टाकी होता है और प्रॉपर कम्युनिकेशन रहेगा तो एक्सीडेंट होने का चांस नहीं रहेगा।
अब हम लोग स्लैब की कास्टिंग करते हैं और इसमें आप देखे होंगे कंक्रीट pump का प्रयोग करते हैं। तो कंक्रीट pump भी जो है थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन उसका होना चाहिए और उसको वही आदमी चलाएगा जो ट्रेंड हो, जो उस कंक्रीट pump के साथ आया हो वही चलाएगा, क्योंकि दूसरे लोग अगर चलाएंगे उनको पता नहीं चलेगा और इसमें ज़्यादा प्रेशर होता है, किसी को भी चोट लग सकता है। मैंने खुद देखा है दूसरे लोग चलाने के चलते वो जो उसका मेस होता है उसमें उसने हाथ घुसा दिया और उसकी उंगली कट गई, है ना। कई बार क्या होता है, इसका पाइप जो है प्रेशर में होता है और इसका जो जॉइंट होता है वो खुल जाता है और इसका कंक्रीट किसी के ऊपर लगता है और उसको चोट लग जाता है। कई इतना प्रेशर होता है किसी की जान भी ले सकता है। तो हमेशा इस पाइप के जो जॉइंट होते हैं उसके आसपास किसी को नहीं रहना है। वह अनऑथोराइज आदमी जो उस काम को नहीं किया हो कभी, उसके पास उसकी जानकारी ना हो, वो आदमी उस काम को नहीं करेगा। जिसकी जानकारी है वही उस काम को करेगा। ये कंक्रीट जब हम लोग पोर करते हैं, जब कंक्रीट इसमें डालते हैं तो ये पाइप थोड़ा सा वाइब्रेट होता है, आगे पीछे होता है, है ना। कभी कुछ चौक हो जाए तो ये पाइप जो है आगे की ओर झटका देता है। तो कभी भी ये जो पाइप के आगे तरफ नहीं खड़ा होना है, नहीं तो हमेशा आपको चोट पहुंचा सकता है। इसको आपको पीछे से ऑपरेट करना है, या जैसा भी कंक्रीट मशीन के जो ऑपरेटर हैं वो लोग जैसा इंस्ट्रक्शन दे वैसे ही काम करना है, क्योंकि यहाँ पे हमारे जो मेसन के लोग होते हैं वो खड़े रहते हैं, जबकि उनके देख रेख में जो कंक्रीट pump चलाते हैं उनके पास नॉलेज रहता है, उसी तरीके से काम करना है। और आपको बाकी इसके जॉइंट वगैरह कुछ अटैचमेंट वगैरह कुछ नहीं करना है, क्योंकि वो सारे वही करेंगे जो उनकी जानकारी हो, जिनने बहुत दिन समय से काम किया है। नहीं तो इसमें अब बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है, क्योंकि नीचे से कंक्रीट को pump करके ऊपर लेके आया जाता है। आप समझ सकते हो उसमें कितना प्रेशर होगा। अब आपने देखा होगा कि हम लोग वाइब्रेटर का प्रयोग करते हैं। वाइब्रेटर क्या होता है? कंक्रीट को कॉम्पैक्ट करने के लिए, मतलब कि उसमें कोई हवा या वो पूरी तरह से बैठ जाए कंक्रीट अच्छे से, इसके लिए वाइब्रेटर का प्रयोग करते हैं। तो वाइब्रेटर का जब हम प्रयोग करते हैं तो वाइब्रेटर भी कई तरह का होता है। वाइब्रेटर कोई इलेक्ट्रिक से भी चलता है, कोई वाइब्रेटर डीजल इंजन का भी होता है, कोई पेट्रोल वाला भी हो सकता है, है ना। तो ये सारे होते हैं। पर जनरली पेट्रोल और इलेक्ट्रिकल वाला मैं देखा हूँ। तो ये जब हम प्रयोग करते हैं तो अगर इलेक्ट्रिकल वाला प्रयोग करते हैं तो आप नीचे से वायर लेके आओगे और उधर पूरा रॉड है तो वायर हमेशा कटने का चांस रहता है, वो रॉड में टच होने का चांस रहता है। मैंने देखा है कई जगहों पे उसके ज्वाइंट जो है करते हैं और उस सीमेंट में अंदर पड़ा रहता है उसका जो प्लग होता है, और उसमें क्या है पूरे कंक्रीट में बिजली आ जाएगा, क्योंकि पानी है पूरा बिजली आ जाएगा। तो मैं कई बार बोलता हूँ उसको प्लास्टिक के जो बकेट होता है उसमें ला के रखने के लिए, ताकि वो पानी से दूर रहे। लेकिन हमें चेक करना है कोई भी वायर में ज्वाइंट नहीं होता है, क्योंकि पूरा पूरा पानी होता है जब हम कंक्रीट करते हैं तो। और वाइब्रेटर जब हम चलाते हैं तो हमारे हाथ में वाइब्रेशन आता है और हमारा जब एक आदमी को ज़्यादा वाइब्रेशन लगेगा ना, उसकी उंगली जो है सुन्न हो जाता है। तो इसीलिए कभी वाइब्रेटर एक आदमी को नहीं चलाना है, हर आधे घंटे पे चेंज कर देना है, क्योंकि एक आदमी चलाएगा क्या होगा, उसका हाथ जो है, उसकी जो ज्वाइंट है उसमें दर्द होना स्टार्ट होगा, उसमें ये जो सुन्न हो जाएगा और लंबे समय तक होगा तो उसकी बीमारी भी हो सकती है और ये पूरा हाथ काम करना बंद कर देता है। तो इसीलिए जब हम वाइब्रेटर का प्रयोग करते हैं तो एक आदमी ना करके उसको अलग-अलग लोगों से कराइए, ताकि जो है सबको थोड़ा-थोड़ा मतलब कि जो खतरे हैं बट जाएं और एक आदमी पे ज़्यादा असर न पड़े। और वाइब्रेटर को जो सही वाइब्रेटर है, जो अच्छी कंपनी का, वही यूज़ करे तो उसमें ऑपरेटर को ज़्यादा वाइब्रेशन नहीं लगेगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे वाइब्रेटर का यूज किया जा रहा है। अब सबसे लास्ट में जो बात आती है वह है लाइटिंग की, आर्टिफिशियल लाइटिंग। यानी कि दिन में तो अगर हम काम करते हैं तो लाइट प्रॉपर आता है, लेकिन अगर हम रात में काम करते हैं लाइट नहीं रहता है। अभी एक एक्सीडेंट हाल में ही पुणे में हुआ था, रात के 10 बजे वो लोग ये स्लैब वाला काम कर रहे थे और अचानक से जो है वो पूरा स्लैब ही गिर गया, पूरा वो जो नेट बांधे थे, जाली बांधे थे रॉड का, वो किसी के ऊपर गिर गया, उसमें 6-7 लोग मारे गए। उस समय ना कोई सुपरवाइज़र था, ना कोई इंजीनियर था, कॉन्ट्रैक्टर जो है अपने वर्करों से काम करवा रहा है करवा रहा है, नाइट में कोई उनको देख रेख करने वाला नहीं है और सपोर्ट उसका बढ़िया नहीं था और वो गिर गया, जिसमें लोग दब गए। दबे तो तुरंत मरे नहीं, लेकिन उसको हटाते हटाते जो है कई लोग मर गए, क्योंकि उतनी बड़ी जाली को हटाना बड़ी मुश्किल है अगर कोई क्रेन न रहे तो। कई वर्कर जो है ग्राइंडर से काट के उसको निकालना चाहें, लेकिन जब तक निकाल पाते तब तक कई लोग जो है दम तोड़ चुके थे। तो इसलिए जो है कभी भी सुपरविजन में ही किसी के काम करना है और प्रॉपर लाइटिंग में ही काम करना है। इंजीनियर नहीं रहे, सुपरवाइजर नहीं रहे, काम मत करिए, क्योंकि बहुत सारा चीज़ वो लोगों को पता होता है, आपको पता नहीं होता है। जो हमारे काम करने वाले भाई हैं उनको ज़्यादा पता नहीं रहता है, वो जानते हैं जो मिला है वो काम करना है, उनको ज़्यादा खतरे के बारे में पता नहीं रहता, क्या हो सकता है फ्यूचर में वो भी पता नहीं है उनको, तो वो ध्यान देना है। लाइटिंग अगर नहीं हो तो हो सकता है उधर गड्ढा हो, उसमें आप गिर सकते हैं, किधर कांटी निकला होगा वो पता नहीं चलेगा, पैर में घुस जाएगा, किधर किनारे में कोई मान लीजिए गार्ड रेल नहीं, आपको पता नहीं चलेगा, आप गिर जाएंगे। तो लाइट जो है प्रॉपर होना है चारों तरफ, जिधर भी काम है उधर प्रॉपर लाइट होना है।
और नाइट में निकलने के लिए इमरजेंसी लाइट का भी प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि इमरजेंसी लाइट नहीं रहेगा, अचानक से कुछ हो गया तो किधर जाना है पता नहीं है, और लोग जो है छत से गिरना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि उनको पता ही नहीं किधर से निकलना है। अभी नया नया घर बना है, उनको पता भी नहीं है सीढ़ी किधर है, कैसे चढ़ने की व्यवस्था है। तो इमरजेंसी लाइट को भी लगाना है। और जब इमरजेंसी लाइट लगाना है तो उसमें लक्स लेवल होता है फिफ्टी, वो भी देखना है। और मतलब उसमें प्रॉपर लाइटिंग होनी चाहिए। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे ऊपर में काम हो रहा है, तो यहाँ पे प्रॉपर लाइटिंग होनी चाहिए जहाँ पे जितना दूर काम हो रहा है, है ना। मैं नहीं ये नहीं बोल रहा हूँ कि चारों तरफ प्रॉपर लाइटिंग हो, जहाँ काम हो रहा है वहाँ पे प्रॉपर लाइटिंग, आने जाने के रास्तों में जहाँ पे काम हो रहा है प्रॉपर लाइटिंग होनी चाहिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। जैसा देखिए इधर पे रोड का काम हो रहा है तो यहाँ पे प्रॉपर लाइटिंग ऊपर से रहना है ताकि सबको पता चले। ये बिल्डिंग में अगर काम हो रहा है तो इसमें इमरजेंसी लाइट भी देना है ताकि लोगों को मालूम चले निकलना किधर से है। मिलते हैं अगले ही ऐसे ही नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।